हेलो वेलकम दोस्तों, मेरा नाम है GANESH, आप देख रहे हैं supertechganesh। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप kotak mahindra bank में अपना एक zero balance सेविंग अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप भी एक ऐसे सेविंग अकाउंट की तलाश में हैं जो बिल्कुल zero balance का हो, जिसमें आपको किसी प्रकार का बैलेंस मेंटेन नहीं करना हो, तो kotak mahindra bank आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। दोस्तों kotak mahindra bank में आप बहुत ही आसानी से पाँच मिनट के अंदर अपना एक सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इस बैंक अकाउंट को ओपन करने के लिए आपको बैंक ब्रांच भी नहीं जाना होगा, आप अपने मोबाइल से पाँच मिनट के अंदर ऑनलाइन ही ओपन कर पाएंगे। और इस बैंक अकाउंट में आपको इंस्टेंट अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड मिल जाता है, साथ ही आपको फ्री एटीएम कार्ड भी मिल जाता है, जिसका यूज आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम चलाने के लिए कर सकते हैं। और आपको फ्री क्रेडिट कार्ड की भी फैसिलिटी मिलती है। अगर आप बैंक अकाउंट ओपन करके क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं तो आप kotak mahindra bank में अपने zero balance saving account open करके फ्री में क्रेडिट कार्ड भी ले सकते हैं। तो कैसे आपको kotak mahindra bank में अपना एक zero balance saving account open करना है, इसका कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको आज की इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
अब दोस्तों अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस पेज पे आ जाएंगे। तो चलिए हम सबसे पहले इसके कुछ हाईलाइट को देख लेते हैं और क्या-क्या इसमें बेनिफिट दी गई है इस अकाउंट में वो भी हम देख लेते हैं। तो देख सकते हैं फुली डिजिटल अकाउंट ओपनिंग, आप इस अकाउंट को डिजिटल प्रोसेस से ओपन कर पाएंगे, आपको कहीं भी विजिट नहीं करना है। देख सकते हैं zero balance अकाउंट, और यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको टॉप फाइव फीचर्स बताया गया है इस एक बैंक अकाउंट का। तो ये जो सेविंग अकाउंट है ये है कोटक 811 सेविंग अकाउंट, इस अकाउंट का नाम है। तो यहाँ पे बताया गया है no need to maintain minimum balance in your account, आपको किसी प्रकार का मिनिमम बैलेंस एवरेज कोई भी मेंटेन नहीं करना होगा। Get up to four percent interest, देख सकते हैं आपको चार परसेंट का इंटरेस्ट रेट भी मिलेगा अगर आप इस सेविंग अकाउंट में पैसे रखते हैं तो। इसके बाद free virtual debit card and life time free credit card, आपको फ्री में वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिल जाएगा और आपको life time free credit card मिलेगा। Free digital transaction like N E F T, I M P S, U P I pay, तो देख सकते हैं आप इस अकाउंट से N E F T, I M P S, U P I transaction बिल्कुल फ्री कर सकते हैं, आपको किसी प्रकार का चार्जेस नहीं लगेगा। इसके बाद यहाँ पे बताया गया round the clock account access through the internet and mobile banking, तो आप इस अकाउंट में चौबीसों घंटे मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग का यूज कर सकते हैं। तो अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पे कुछ बेसिक डिटेल्स फिल करेंगे, जैसे कि आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ एंटर करेंगे, अपना एक ईमेल आईडी डालेंगे और आपका जो एरिया का रेसिडेंशियल पिन कोड है वो आप यहाँ पे डालेंगे। तो चलिए मैं फटाफट अपना डिटेल डाल के आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हम अपना डिटेल फिल कर दिए हैं, मोबाइल नंबर इंटर कर दिए हैं, ईमेल आईडी इंटर कर दिए हैं, पिन कोड इंटर कर दिए हैं। अब आपको ओपन नाउ का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपल आप ओपन नाउ पे क्लिक करेंगे। अब जैसे दोस्तों आप अपना बेसिक डिटेल फिल करके ओपन नाउ पे क्लिक करते हैं, अब आपके सामने सेकंड स्टेप आ चुका है। अब इस सेकंड स्टेप में आपको सबसे पहले अपना पिन नंबर एंटर करना है, देन इसके बाद आप अपना आधार नंबर डालेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दो चेकबॉक्स दिख रहा है। यहाँ पे आपको सबसे पहले चेकबॉक्स में अपने आधार की अनुमति kotak mahindra bank को देना है। क्या आप kotak mahindra bank में सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए आधार का यूज कर रहे हैं, तो आप पहला वाला चेकबॉक्स पे टिक मार्क लगाएंगे। इसके बाद दोस्तों आपको दूसरा जो चेकबॉक्स दिख रहा है, ये टर्म और कंडीशन है, इसको भी आप रीड करेंगे। इसके बाद चेकबॉक्स पे टिक लगाएंगे और प्रोसीड टू वेरीफाई बटन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही दोस्तों आप प्रोसीड टू वेरीफाई पे क्लिक करते हैं, आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल पे सिक्स डिजिट ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। वो ओटीपी को आप यहाँ पे फिल करेंगे। अब दोस्तों जैसे आप आधार ओटीपी को फिल करते हैं तो देख सकते हैं आपका फोटो ये आपका आधार कार्ड से डिटेक्ट कर लेगा, आपका पूरा नाम आ जाएगा, आपका डेट ऑफ बर्थ और आपका जेंडर भी यहाँ पे शो होगा। इसके बाद आपको अपना फाइनेंशियल डिटेल्स यहाँ पे फिल करना है। जैसे कि आप आपको ऑप्शन मिला है सिलेक्ट ऑक्यूपेशन, कि आप क्या करते हैं तो आप ऑक्यूपेशन को चूज करेंगे। मेजर सोर्स ऑफ इनकम, तो आपका इनकम सोर्स क्या है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपका ऑप्शन दिख रहा है सिलेक्ट ईयरली इनकम, यानी आप साल में कितना इनकम करते हैं वो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। देन इसके बाद आप अपना मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपका शादी हो चुका है तो मैरिड, अगर शादी नहीं हुआ है तो अनमैरिड को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद जो आपका एड्रेस होगा, जो आपका फादर नेम होगा, वो आपके आधार कार्ड से भी डिटेक्ट कर लेगा। आधार कार्ड से इन्फॉर्मेशन को फिल करने के लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिला है फेच्ड फ्रॉम आधार, तो इस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपका फादर नेम, एड्रेस सारा कुछ ये आपका आधार कार्ड से डिटेक्ट कर लेगा। अब नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, अब आपको यहाँ पे अपना मदर नेम फिल करना है। दोनों जगह पे आप अपना मदर नेम फिल करेंगे। इसके बाद प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करते हैं, अब आपको कंप्लीट एड्रेस यहाँ पे फिल करना होगा। तो सबसे पहले आपको फ्लैट हाउस नंबर यहाँ पे फिल करना है, एड्रेस लाइन वन यहाँ पे फिल करेंगे, लाइन टू लैंडमार्क देंगे, अपना एरिया पिन कोड डालेंगे। इसके बाद प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो ये जो एड्रेस आप देंगे इसी एड्रेस पे आपका जो भी फिजिकल एटीएम कार्ड होगा, जो क्रेडिट कार्ड होगा, जो चेकबुक होगा, वो आपके इसी एड्रेस पे डिलीवर कर दिया जाएगा। तो आप एड्रेस को सही से फिल करेंगे। अब दोस्तों एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ पे आपको जितने भी चेकबॉक्स दिख रहे हैं सब पे आपको टिक मार्क लगाना है, यानी जो भी यहाँ पे टर्म और कंडीशन है सभी को आपको रीड करना है और आपको एक्सेप्ट करना है। इसके बाद आप प्रोसीड टू एम पिन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड टू एम पिन पे क्लिक करते हैं, अब आपको सिक्स डिजिट का एक एम पिन सेट कर लेना है इस अकाउंट को यूज़ करने के लिए, ताकि जब भी आप मोबाइल बैंकिंग का यूज़ करेंगे, इंटरनेट बैंकिंग का यूज़ करेंगे तो आपको इस एम पिन की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है इंटर एम पिन, तो आप अपने हिसाब से सिक्स डिजिट जो एम पिन रखना चाहते हैं वो डाल दें। देन इसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है री इंटर एम पिन, तो आप फिर से दोबारा एम पिन को कंफर्म करें। इसके बाद आप कंफर्म एम पिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें। आप कंफर्म एम पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपका एम पिन सेट सक्सेसफुल हो जाता है। अब जैसे दोस्तों आप एम पिन को सेट कर लेते हैं, अब आपका एटीएम कार्ड भी जनरेट हो जाता है। देख सकते हैं आपका वर्चुअल एटीएम कार्ड जनरेट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है अलाउ ऑनलाइन यूज, तो अगर आप इस एटीएम कार्ड का ऑनलाइन यूज करना चाहते हैं तो इसको आप इनेबल कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया है नीड ए फिजिकल कार्ड, क्या आपको फिजिकल एटीएम कार्ड चाहिए, क्या आप घर पे एटीएम कार्ड को मंगवाना चाहते हैं, तो इसके लिए यहाँ पे आपको बताया गया complete your KYC to apply for a physical debit card. तो, तो फिजिकल डेबिट कार्ड मंगवाने के लिए आपको केवाईसी कंप्लीट करना होगा। तो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए सिंपल आपको प्रोसीड ऑप्शन दिख रहा है, प्रोसीड पर आप क्लिक करेंगे। अब जैसे दोस्तों आप प्रोसीड पे क्लिक करते हैं, आपका अकाउंट का सारा डिटेल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आपका कस्टमर आईडी, आपका बैंक अकाउंट नंबर, आपका आईएफएससी कोड, आपका ब्रांच नेम। तो इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है कंप्लीट फुल केवाईसी का, तो इस पर क्लिक करेंगे। तो आप क्लिक करके अपना फुल केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। तो फुल केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आपको original Aadhaar card, PAN card अपने हाथ में रखना है, साथ ही आपको एक व्हाइट ब्लैंक पेपर रखना है जिसमें आपको सिग्नेचर करना है, और जो भी kotak mahindra bank के एजेंट होंगे वो आपसे वीडियो वेरिफिकेशन करेंगे।
आपसे कुछ आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन पूछेंगे और आपका जो आईडी प्रूफ है, आधार कार्ड, पैन कार्ड, वो आपको दिखाना है। साथ ही आपको एक ब्लैंक वाइट पेपर पे सिग्नेचर करके भी उनको दिखाना है। अब जैसे आप केवाईसी को कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका अकाउंट अपग्रेड हो जाता है और इस बैंक अकाउंट का यूज़ लाइफ टाइम के लिए कर सकते हैं। अब दोस्तों केवाईसी कंप्लीट करने के बाद अगर आप मोबाइल बैंकिंग का यूज़ करना चाहते हैं तो मोबाइल बैंकिंग का यूज़ करने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर में आके Kotak 811 mobile banking app को इंस्टॉल कर लेंगे और इसमें रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो आपको इसमें मोबाइल बैंकिंग की फैसिलिटी मिल जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों आप kotak mahindra bank में बहुत ही आसानी से अपना एक zero balance saving account open कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस दिखा दी है। आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगे। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है वीडियो को नीचे कॉमेंट कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।